जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे blood के दूसरे पार्ट के बारे में जो कल छूट गया था, है ना। तो blood में हम लोग का कल हम बताए थे जैसा कि blood में हम लोग का Plasma रहता है, RBC रहता है, WBC रहता है और Platelet रहता है। तो हम लोग RBC के बारे में थोड़ा बहुत पढ़े थे। आज जो है WBC और Platelet के बारे में भी जानेंगे और RBC के बारे में भी थोड़ा सा और जानेंगे और Plasma के भी बारे में जानेंगे। यहाँ पर भी Plasma नहीं लिखा हुआ है, ये जब हो जाएगा इसके बाद हम Plasma भी इसमें मेंशन करेंगे। Blood में मेनली जैसे कि Plasma, RBC, WBC और Platelet होता है, ये सब। RBC का टेक्निकल नेम जो है वो हम बताए थे कि एरिथ्रोसाइट होता है। ये 45% रहता है पूरा blood का, जो 100% पूरा blood रहता है इसका 45% रहता है। आकार जो है इसका गोल रहता है, थोड़ा सा चपटा रहता है, जैसे कि नाश्ता का प्लेट रहता है ना, पूरा गोल और थोड़ा सा अंदर से चपटा, तो ऐसे ऐसे झुका हुआ रहता है, उसी तरह से गोल थोड़ा सा चपटा रहता है। इसका जो है रहने का जो नॉर्मल रेंज है हम लोग के शरीर में कितना रहता है, तो पुरुष में ये 45 लाख से 65 लाख पर क्यूबिक मिलीलीटर रहता है। याद रखिएगा, पुरुष में 45 लाख से 65 लाख पर क्यूबिक मिलीलीटर रहता है। आपको कई और भी बुक में जैसे कहीं कहीं 50 लाख लिखा रहेगा, कहीं कहीं हो सकता है 70 लाख बोल दे, तो ये हर बुक अपना एक अलग अलग रिसर्च पे बनता है। तो पुरुष में ये 45 लाख से 65 लाख पर क्यूबिक मिलीमीटर रहता है। महिलाओं में ये 38 लाख से अंठावन लाख पर क्यूबिक मिलीमीटर रहता है। इसका मेन काम क्या है, वो ट्रांसपोर्ट का है, परिवहन का है, जिससे ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, न्यूट्रिएंट्स, टेम्परेचर को मेंटेन करता है, हीट को ट्रांस इधर से उधर लेके, मतलब हीट भी हम लोग का ये ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। जब ये परिसंचरण करता है तभी हम लोग का शरीर हीट भी रहता है, टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। इसमें केंद्रक नहीं रहता है, न्यूक्लियस नहीं रहता है। अच्छा, न्यूक्लियस क्या है, ये न्यूक्लियस के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे सेल का चैप्टर में। सेल हम लोग का बॉडी जो है पूरी सेल से बना हुआ है। सेल के अंदर बहुत सारा रहता है, cytoplasm, nucleus, mitochondria, Golgi bodies. तो हम लोग उन सब के बारे में एक एक करके धीरे धीरे पढ़ेंगे। तो न्यूक्लियस इसमें नहीं रहता है और न्यूक्लियस में ही हम लोग का रहता है डीएनए और आरएनए। आप लोग नाम सुने होंगे डीएनए और आरएनए का, कि अगर किसी का मान लीजिए कि बोर्ड पता करना है कि मान लीजिए कि कोई जैसे कि बहुत सारा डेथ बॉडी मिलता है, लाश मिलता है पुलिस लोग को, तो पता कैसे नहीं कर पाता है कि किसका बॉडी है, या जल जाता है पूरी तरह से तो नहीं पहचान में आता है। तो डीएनए का टेस्ट से ही पहचाना जाता है कि ये किसका है और इसका जो है और कौन लोग इनके हैं। सो तो RBC से हम लोग डीएनए का टेस्ट नहीं कर सकते, इसमें नहीं रहता है। बाकी बात सारा चीज़ें स्किन से, बाल से, नाखून से, थूक से, लार से, उस सब में डीएनए न्यूक्लियस रहता है, तो वो सबसे होता है।
RBC का कमी हो जाने की वजह से बीमारी जो होता है उसको बोलते हैं ANEMIA, यानी खून का कमी जो जब शरीर में रहता है, आप लोग सुने होंगे कि ANEMIA जो है वो किसकी कमी से होती है, तो खून की कमी से। कौन सी बीमारी होती है, तो ANEMIA होती है। ANEMIA भी कई प्रकार की होती है, जैसे ANEMIA हो गया खून की कमी से, एक सिकल सेल ANEMIA हो गया। सिकल सेल ANEMIA में क्या होता है कि इसमें खून का कमी तो हो, होता ही है। क्यों होता है? क्योंकि ये जो जो देख रहे हैं आप, ये सिकल टाइप का बन जाता है। जैसे सिकल मतलब हम लोग का हंसुआ है ना, वो ऐसा बन जाता है, सिकल सेल ANEMIA इसको बोलते हैं। हंसुआ ऐसा रहता है ऐसा, ये ANEMIA जो इसका आकार जो है वो टूट टूट के वो ऐसा होने लगता है, तो इसको बोलते हैं सिकल सेल ANEMIA. और एक होता है आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA. जैसा कि हम कल बताए थे आप लोग को कि खून BLOOD जो बनने का जो प्रक्रिया है उसमें आयरन का भी रोल है, आयरन का भी काम है। तो अगर आयरन आपका शरीर में कम हो जाएगा तो इसके कमी की वजह से जो शरीर में BLOOD की कमी आएगी उसको बोलेंगे हम लोग आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA. इसीलिए इसका इलाज भी अलग अलग है। जैसे ANEMIA अगर होगा तो आपको शरीर में खून चढ़ाया जाएगा या खून बनने वाला इंजेक्शन दिया जाएगा। सिकल सेल ANEMIA होगा तो ये सिकल सेल ANEMIA ये इसको ऐसा क्यों कर रहा है, उसका ट्रीटमेंट डॉक्टर करेंगे। और अगर आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA होगा तो आयरन का इंजेक्शन या आयरन का जो भी कमी है उसको पूरा करेंगे। ये हो गया RBC में। इसका जो है लाइफ स्पान 120 दिन होता है। 120 दिन में ये मर जाता है। मरने के बाद ये चला जाता है स्प्लीन में। स्प्लीन में इसका हेमोलाइसिस होता है और फिर से वहाँ से जो इसका वेस्ट प्रोडक्ट है जो बिलीरुबिन, वो लीवर के सारे इंटेस्टाइन में जाके वेस्ट स्टूल के सारे निकल जाता है। और इसका जो हीम है, ग्लोबिन है, एल्बुमिन है, आयरन है, वो सारा फिर से हम लोग का BLOOD स्ट्रीम में आ जाता है। अब हम लोग जानेंगे WBC के बारे में। WBC को टेक्निकल नेम मेडिकल में जो है ल्यूकोसाइट बोलते हैं। ये जो है zero point one, zero point one percent ये रहता है हम लोग का पूरा BLOOD का। आकार में ये सबसे बड़ा रहता है BLOOD सेल में। आकार में क्या है सबसे बड़ा रहता है BLOOD सेल में WBC, white blood cell, leucocyte. इसका जो है रहने की संख्या जो है वो चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर क्यूबिक मिलीमीटर है। याद रखिएगा चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर क्यूबिक मिलीमीटर है। और इसका जो मेन फंक्शन है शरीर में, ये रोग से हम लोगों को बचाता है, मतलब बीमारी से भी रक्षा करता है, रोग से बचाता है। जैसे हम लोग का शरीर में एक तरह से ये डिफेंस का काम करता है, इम्यूनिटी का काम करता है। मतलब शरीर में अगर कहीं से कोई भी वायरस बैक्टीरिया आया तो उसको मारने का काम ये WBC करता है, ठीक है, ल्यूकोसाइट ही करता है। इसका और भी जैसे इसका कई प्रकार है, तो मेन दो प्रकार जो होता है वो है इसका ग्रेन्युलोसाइट और एक ग्रेन्युलोसाइट। अब इसके अंदर में बहुत सारा आता है, इजिनोफिल, बासोफिल, मोनोसाइट, ठीक है, तो लिम्फोसाइट, तो ये सब उसको काम करता है। हर का काम करने का तरीका अलग अलग है। लिम्फोसाइट जाएगा उसको। इसका WHITE BLOOD CELL WBC के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। एक लिम्फेटिक सिस्टम होता है हम लोग का बॉडी में। BLOOD तो एक फ्लूइड होता ही है, वाटर फ्लूइड होता ही है, उसके साथ में एक और फ्लूइड होता है जिसको हम लोग लिम्फ बोलते हैं। तो WBC के बारे में हम लोग अच्छे से डिटेल में लिम्फेटिक सिस्टम में पढ़ेंगे, उसका हम टॉपिक में एक अलग से वीडियो बनाएंगे लिम्फेटिक सिस्टम का।
रोग से बचाता है। और इसका जो लाइफ स्पान है वो 10 से 20 दिन है। 10 से 20 दिन में ये क्या होता है, ये डेथ हो जाता है, मर जाता है, ठीक है। इसमें न्यूक्लियस रहता है, केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस इसमें रहता है, इससे हम लोग डीएनए टेस्ट कर सकते हैं। इसका कमी की वजह से जो बीमारी होता है वो होता है ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया को हम लोग ब्लड कैंसर भी बोल सकते हैं, ब्लड कैंसर के नाम से भी इसको बुलाया जाता है। ब्लड, WHITE BLOOD CELL का कमी से जो बीमारी होता है उसको ल्यूकेमिया बोलते हैं और इसको हम लोग ब्लड कैंसर भी बोल सकते हैं। आप लोग देखे होंगे कि हम लोग का जैसे कभी-कभी बीमारी होता है, बुखार आता है, तो डॉक्टर लोग लिखता है जांच सीबीसी या TLC, total leucocyte count, TLC जांच लिखता है ना, इसको हम मिटा देते हैं ना इसको। जैसे सीबीसी जांच होता है एक, इसका मतलब होता है complete blood count, complete blood, इसमें सारा चीज़ पता चल जाता है। सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट में हम लोग का कितना RBC है, कितना हेमोग्लोबिन है, कितना ये WBC है और कितना Platelet है। Platelet में फिर इसके बाद WBC में मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, इजिनोफिल, बासोफिल, मोनोफिल कितना है, वो सारा कुछ इसमें पता चल जाता है। और अगर सिर्फ हमको पता करना रहता है कि WBC कितना है तो उसके लिए हम लोग करते हैं T L, T L C, T L C यानी कि टोटल, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट। अगर ये मान लीजिए कि आपका 4000 और 11000 जो इसका नॉर्मल रेंज है, अगर उससे कम आ गया तो, तो आपको ल्यूकेमिया का बीमारी है। और अगर इससे ज़्यादा आ गया, मान लीजिए कि आपका 16000 आ गया, तो आप क्या समझेंगे कि ज़्यादा बहुत बढ़िया है, मेरा में तो बहुत ज़्यादा ल्यूकोसाइट आ गया है। नहीं, सो अगर आपका शरीर में, अगर आपका ब्लड में ल्यूकोसाइट का काउंट अगर बढ़ जाता है, इसका मतलब है कि आपका शरीर में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन है। क्योंकि अगर ये नॉर्मल रेंज से ज़्यादा हो रहा है, इसका क्या मतलब है कि शरीर इसको ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, इसको ज़्यादा बना रहा है। क्यों बना रहा है? क्योंकि हम लोग का शरीर में बाहर से कोई एंटीजन आया है, कोई बैक्टीरिया आया है, कोई वायरस आया है, जिसको मारने के लिए इसको ज़्यादा ज़रूरत पड़ रहा है। बोल रहा है कि इतना सा काम नहीं हो रहा, इतना सा काम नहीं हो रहा, इसको मारो, तभी जा कर के ये ज़्यादा हो गया। जैसे देखते हैं कश्मीर में, जब हम लोग का देश कश्मीर में जब युद्ध होता है तो हम लोग की सरकार क्या करती है, सभी जगहों से, सभी राज्यों से सेना को कश्मीर में भेजती है कि वहाँ पे भी हमला हुआ है, वहाँ पे आप जाइए, वहाँ पे आपका ज़्यादा ज़रूरी है, तो वहाँ पे संख्या जो है बढ़ जाती है। उसी तरह से हम लोग का शरीर में जब कहीं से भी अगर जैसे मान लीजिए कोई मच्छर काट दिया या कोई कीड़ा काट दिया, तो आप देखते होंगे यहाँ पे स्वेलिंग हो जाता होगा, उसको इन्फ्लामेशन बोलते हैं। तो शरीर का पूरा WHITE BLOOD CELL जो है वो एक ही जगह पे आके अटक जाता है कि यार यहाँ पे हमला हुआ, यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाना है, ठीक है। तो उसी तरह से क्या होता है कि WBC अगर बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपका शरीर में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन है और उसका आपको इलाज कराना चाहिए।
ये हो गया WBC के बारे में। अब हम लोग जानेंगे Platelet के बारे में। Platelet का टेक्निकल नेम होता है थ्रोम्बोसाइट। ये जो है हम लोग का शरीर के में जो रहता है BLOOD में डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख पर क्यूबिक मिलीमीटर रहता है। इसका जो मरने का जो दिन होता है, लाइफ स्पान डे बोलते हैं, वो है आठ से ग्यारह दिन में ये इसका डेथ हो जाता है। और ये शरीर का माने हम लोग का जो डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख है, इसका एक तिहाई भाग ये पलिहा में रहता है, क्योंकि इसका काम हमेशा नहीं रहता है। हम बता रहे हैं Platelet का काम क्या है, इसका काम है कोगुलेशन करना, यानी कि क्लोटिंग करना। इसका मेन फंक्शन है क्लोटिंग करना। क्लोटिंग का मतलब क्या होता है कि थक्का जमाना, रक्त का, रक्त का थक्का, रक्त का थक्का जमाना। जैसे आप लोग कहीं देखते हैं जब खांसी उसी करता है तो उसका खूनवा पूरा जहाँ गिरता है वहाँ जम जाता है, या, या हम लोग कभी कहीं शरीर कट जाता है, खून अगर नीचे गिरा तो वो जम जाता है, चतकतरा टाइप का हो जाता है, है ना। तो उसी तरह से उसको कौन करता है, उसको Platelet करता है, थ्रोम्बोसाइट करता है। क्या करता है, क्लोटिंग कर देता है, रक्त का थक्का जमा देता है। इसका एक और नाम है जो इसको बोलते हैं coagulation, T I O N, coagulation बोलते हैं। कहीं भी अगर एग्जाम उग्जाम में आया कोई अगर आपको बोले कि ये कोगुलेशन काम है तो ये जानना ज़रूरी है। क्लोटिंग का काम, कोगुलेशन का काम, रक्त का थक्का जमाने का काम किसका है, तो वो Platelet का है, थ्रोम्बोसाइट का है। जैसे हम लोग का शरीर में कहीं भी अगर कट फट जाते हैं तो हम लोग थोड़ा देर उसको दबा के रखते हैं, उसके बाद वहाँ से BLOod निकलना बंद हो जाता है। तो BLOod निकलना बंद क्यों हो जाता है, वो निकलते क्यों नहीं रहता है, क्योंकि वो ये करता है। अगर ये डेढ़ लाख साढ़े चार लाख, अगर ये डेढ़ लाख से कम हो जाएगा तो जितना जल्दी वो BLOod बंद हो जाता है वो नहीं बंद होगा, वो ज़्यादा देर तक ब्लीडिंग होते रहेगा। और अगर ये साढ़े चार लाख से ज़्यादा है, इसका मतलब है कि आपका शरीर में साढ़े चार लाख से ज़्यादा अगर Platelet काउंट होता है तो एक बीमारी का लक्षण होता है जिसको बोलते हैं डेंगू। नहीं, कम हो जाता है तो इसको बोलते हैं डेंगू, ज़्यादा तो होता नहीं है, सॉरी, कम हो जाता है तो डेंगू का बीमारी जो है इसमें होता है। इसका एक तिहाई भाग प्लीहा में जमा रहता है, क्योंकि इसका काम है नहीं। जब हम लोग कटते झड़ते हैं कहीं से, अगर मेजर एक्सेसिव ब्लीडिंग होने लगता है या अगर कहीं से कोई ज़्यादा कट जाता है तब ये एक्टिवेट होता है और जितना स्प्लीन में जितना प्लीहा में रहता है उसको बोलता है कि तुम जाओ वहाँ कट गया है वहाँ पे जाकर तुम अपना काम करो। और जब वो काम खत्म हो जाता है तो फिर वापस यहाँ आ जाता है। अगर ये इतना सारा शरीर में अगर हम लोग को घूमते रहेगा तो हम लोग का शरीर में जो रक्त परिसंचरण हो रहा है, जैसे वेन आप लोग को अपना हाथ में देखते होंगे एकदम पतला पतला रास्ता है, तो यहाँ पर अगर ज़्यादा रहेगा तो जम जाएगा और वेन जब जम जाएगा तो BLOod क्रॉस नहीं कर पाएगा, और जब क्रॉस नहीं कर पाएगा तो उसमें क्या होगा, हम लोग का दिक्कत है तो पता ही थे कि अगर हार्ट में BLOod जम गया तो हार्ट पंप नहीं करेगा तो इंसान का मृत्यु हो सकता है, दिमाग में ब्रेन जम गया तो उसको स्ट्रोक आ सकता है। क्लोटिंग करने का इसका कई सारा जो है फैक्टर होता है, तो उसको टोटल जो है तेरह फैक्टर होता है। तेरह फैक्टर मिल के अलग अलग काम करता है, सबका अलग नाम है। इसको हम लोग एक अलग टॉपिक में डिस्कस करेंगे तेरह फैक्टर, क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। तो तेरह फैक्टर जो है इसका होता है Platelet का, ये तेरह फैक्टर के साथ में मिल करके ये काम करता है।
और इसके कमी की वजह से जो बीमारी होती है उसको हम लोग बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। थ्रोम्बोसाइटो P E N I है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। इसके वजह से जो बीमारी होती है उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। ठीक है, इतना दूर तक समझ में आ गया। अब हम लोग जानेंगे Plasma के बारे में। RBC, WBC, Platelet के बारे में जान गए। अब हम लोग जानेंगे Plasma के बारे में कि Plasma में क्या क्या रहता है। Plasma जो है वो blood के अंदर पचपन परसेंट रहता है, ये हम बता दिए हैं। पूरा blood का पचपन परसेंट Plasma रहता है। कहीं कहीं आपको हो सकता है साठ परसेंट लिखा मिले, पचपन परसेंट रहता है। हल्का पीला रंग का फ्लूइड होता है। Plasma जो है वो हल्का पीला पीला रंग का फ्लूइड होता है। कभी-कभी आप लोग अगर देखे होंगे तो Plasma भी अलग से चढ़ता है, जैसे blood ट्रांसफ्यूजन होता है वैसे Plasma भी चढ़ता है। तो हम लोग जो blood डोनेट करते हैं तो blood में से ही Plasma को निकाल दिया जाता है और उसको दो तरह का बना दिया जाता है। एक पी आर बी सी बोलते हैं उसको, पी आर बी सी जिसको बोलते हैं पैक रेड, RED BLOOD CELL, और एक बोलते हैं F F P, F F P foreign fresh plasma. ठीक है, तो अगर हम लोग blood डोनेट करते हैं तो होल blood भी कभी कभी किसी को दिया जाता है, किसी किसी को पैक RED BLOOD CELL भी दिया जाता है, और फिर जो ये फ्रेश फॉरेन Plasma है यानी कि Plasma जो रहता है उसको भी किसी को चढ़ाया जाता है एज पर नीड, ज़रूरत के हिसाब से। पचपन परसेंट रहता है पूरा रक्त का। अब Plasma में जानेंगे कि Plasma में क्या रहता है। तो Plasma का पूरा परसेंट में हंड्रेड परसेंट का नाइन्टी से नाइन्टी टू परसेंट पानी ही रहता है। ठीक है, और एट से आठ से दस परसेंट खाली रहता है, उसमें Plasma प्रोटीन हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, हार्मोन हो गया, इनऑर्गेनिक साल्ट हो गया, इलेक्ट्रोलाइट हो गया, गैस हो गया जैसे O two, C O two, oxygen, carbon dioxide, nitrogen, ये सब आठ से दस परसेंट रहता है। तो Plasma प्रोटीन में हम लोग आ जाता है एल्बुमिन, फाइब्रिनोजेन, और यही फाइब्रिनोजेन है जो कि क्लोटिंग कराता है। ठीक है, यही क्लोटिंग कराता है। न्यूट्रिएंट्स जो रहता है वो हम लोग कहाँ से न्यूट्रिएंट्स आता है? ऐसा तो नहीं है कि शरीर अपने आप न्यूट्रिएंट बनाता है। हम लोग जो खाना खाते हैं, जो हम लोग विटामिन लेते हैं खाना के साथ में, साग सब्जी खाते हैं, उसको जो डाइजेस्ट करके जो उसमें से न्यूट्रिएंट निकालता है वो न्यूट्रिएंट्स रहता है। हार्मोन रहता है, जैसे हम लोग का शरीर में बहुत सारा हार्मोन रिलीज होता है, जैसे बताया था कि KIDNEY एक हार्मोन रिलीज करता है एरिथ्रोपोइटिन, और फिर एक हार्मोन रिलीज करता है जिसका नाम है कैल्सीट्रोल, विटामिन डी थ्री जिसको हड्डी मजबूत होता है। हम लोग का पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, हम लोग का दिमाग जो ब्रेन में रहता है, वो कई तरह का हार्मोन रिलीज करता है। ठीक है, और इनऑर्गेनिक साल्ट जो है जैसे सोडियम हो गया, इलेक्ट्रोलाइट में आपका हो जाता है पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब इलेक्ट्रोलाइट में आ जाता है। तो ये सारा कुछ Plasma में ही रहता है। गैस हो गया आपका ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन। ठीक है, तो Plasma के बारे में इतना जानकारी। ठीक है, अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।